Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. अब Rusev Lana और Bobby Lashley की रॉ के ऊपर जो स्टोरी लाइन चल रही है, जो कि मेन इवेंट वाली है, ऑब्वियसली अब आप लोग इसे मेन इवेंट वाली कह सकते हो क्योंकि आज रॉ के एपिसोड में इसे मेन इवेंट में बुक किया गया था। क्या ये डब्ल्यू डब्ल्यू ई की अब तक की सबसे वर्स्ट स्टोरी लाइन है अगर हम लोग बात करें मेन इवेंट के लेवल के लिए। इसके अलावा कैसे Seth Rollins अगेंस्ट गए रोमन रेंस के थोड़ा बहुत सोशल मीडिया के ऊपर, और इसके अलावा Kairi Sane, Asuka and Paige के साथ जो आज का सेगमेंट था, पेज कैसे फायर हुई, इसके पीछे क्या रीजन है, काफी सारी बातें होंगी इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस होगा। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग देखो इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक। लेकिन सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं Roman Reigns, Seth Rollins and Cesaro के साथ। तो हम लोगों ने देखा था कि स्मैकडाउन के एपिसोड में रोमन रेंस ने six man tag team match में रेसल किया था, जहां पर एंडिंग मोमेंट काफी ज्यादा अच्छा था जब सेजारो एंड रोमन रेंस के बीच में काफी अच्छी रेसलिंग देखने को मिलती है। वहां पर सबमिशन होल्ड में फंसा भी लिया था सेजारो ने रोमन रेंस को, और कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि रोमन रेंस काफी ज्यादा ट्रबल में है। उसके बाद हम लोगों ने सेजारो की तरफ से स्विंग देखी, रोमन रेंस की तरफ से सुपरमैन पंच देखा, स्पीयर देखा। तो ओवरऑल एंड में हमें काफी अच्छा जो है सीक्वेंस देखने को मिले रोमन रेंस एंड सेजारो के बीच। और गाइस इसी बात को उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर एक ट्वीट करते हुए बताया, जहां उन्होंने लिखा था Friday nights all right for fighting. और गाइस इसको कोट करते हुए सेथ रॉलिंस ने इसको रिप्लाई भी किया और उन्होंने लिखा राइट वेयर he belongs. मतलब यहां पर एक तरीके से उन्होंने प्रेस किया इस चीज को, इस फोटो को, जहां पर सेजारो ने रोमन रेंस को सबमिशन होल्ड के अंदर फंसाया हुआ है। और ये चीज देखना थोड़ा सा अजीब है सेथ रॉलिंस की तरफ से, क्योंकि हमेशा वो रोमन रेंस की साइड में रहते हैं, लेकिन इस वाली फोटो को देखकर जिस तरह से उन्होंने रिप्लाई किया है, ऐसा लग रहा है कि वो थोड़ी सी सेजारो की साइड पर जा चुके हैं। लेकिन यहाँ पर अप्रिशिएट करने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि उन्होंने सेजारो का साथ दिया जो कि ऑलरेडी काफी अच्छे परफॉर्मर हैं और ऐसे परफॉर्मर हैं जिन्हें अंडररेट किया जाता है, क्योंकि हम लोगों ने देखा कि अभी तक उनको कोई ऐसा बड़ा चैंपियनशिप के लिए मौका नहीं मिलता, जब भी मौका मिलता है वो छीन लिया जाता है। तो यहाँ पर उन्होंने रोमन रेंस और सेजारो की इस चीज़ को प्रेस तो किया, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर वो रोमन रेंस की बैड साइड पर आ चुके हैं। हालांकि इससे ज़्यादा कोई फर्क पड़ेगा नहीं, लेकिन सोशल मीडिया पर फैंस ने इसके बारे में थोड़ी सी बात करी थी और सेथ रॉलिंस को लगता है इस समय सोशल मीडिया के ऊपर अपने सारे जो कदम है वो फूक फूक कर रखने चाहिए, क्योंकि इस समय फैंस उन्हें टारगेट करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते, एटलीस्ट तब तक जब तक उनके पास यूनिवर्सल चैंपियनशिप है। अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं और गाइस हम लोगों ने आज के रॉ के किक ऑफ में देखा, जहां पर हमें थोड़ा सा सरप्राइज मूवमेंट देखने को मिलता है जब पेज आ गई, मतलब शुरुआत में पेज आई वो काबुकी वॉरियर्स के साथ आती हैं, मतलब जिनको अच्छे से शो भी नहीं किया जाता शोज के ऊपर, वो एकदम से शुरुआत में आ जा रहे हैं किसी भी शो के, तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग था। और वहां पर हम लोगों ने देखा कि काबुकी वॉरियर्स ने जो है बेट्रे कर दिया पेज को जब उन्होंने ग्रीन मिस्ट डाला, और उसके बाद तो हम लोगों ने देखा कि कैसे पेज की हालत काफी ज्यादा खराब हो जाती है। अब इसके पीछे रीजन क्या है गाइस, यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने एक तीर से काफी सारे निशाने लगा दिए। सबसे पहले तो वो पेज को पूरी तरह से काबुकी वॉरियर्स से अलग करना चाहते थे, क्योंकि अब तक हम लोगों ने कोई भी ऐसा सेगमेंट नहीं देखा था जहां पर पेज जो है काबुकी वॉरियर्स के अगेंस्ट हो या फिर काबुकी वॉरियर्स पेज के अगेंस्ट हो। अगर आज ये सेगमेंट नहीं होता तो कहीं ना कहीं पेज फंसकर रह जाती काबुकी वॉरियर्स के साथ, और किसी तरीके से पेज को अलग करना था काबुकी वॉरियर्स से, और इसीलिए डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने इस वाले सेगमेंट को बुक किया। और गाइस इसके अलावा एक चीज यहाँ पर यह भी है कि काबुकी वॉरियर्स एक हील टीम है, लेकिन फिर भी उन्हें लाइव इवेंट्स के अंदर और ज्यादा जगहों पर काफी ज्यादा जो है चीयर किया जाता है, और डब्ल्यू डब्ल्यू ई ये बात नहीं चाहती अगर कोई हील है तो फिर उसे बू मिलनी चाहिए। डब्ल्यू डब्ल्यू ई के हिसाब से तो यहाँ पर ये एक सेगमेंट इसलिए भी बुक किया गया था ताकि काबुकी वॉरियर्स को थोड़ी सी हीट मिले। और हम लोगों ने ये भी देखा कि आइकॉनिक्स के अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया के अंदर, मतलब उनके घर के अंदर जाकर भी काबुकी वॉरियर्स को चीयर मिल रहा है और आइकॉनिक्स को जो है वहां पर बू मिल रही है। तो यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू ई ये चीज नहीं चाहती थी, और इस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू ई के यहाँ पर मल्टीपल रीजंस थे कि काबुकी वॉरियर्स ने अपनी जो है पहले की पार्टनर पेज के ऊपर इस तरीके से हमला कर दिया। अब अपने मेन इवेंटर्स के ऊपर आ जाते हैं जो कि Rusev, Lana और बॉबी लैशली हैं। और गाइस यहाँ पर फैंस ने सोशल मीडिया के ऊपर इस समय डब्ल्यू डब्ल्यू ई को काफी ज्यादा ऑलरेडी इस वाली स्टोरी लाइन के लिए क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया है। अब इसके पीछे एक रीजन नहीं है, इसके पीछे काफी सारे रीजंस हैं। सबसे पहली बात तो ये कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई के ऊपर जो सबसे ज्यादा मेन चीज है जिसको मेन इवेंट में डाला जा रहा है वो ऐसा प्रोडक्ट है जहां पर अभी तक दूर दूर तक कहीं पर रेसलिंग का नाम नहीं है। और अगर कोई रॉ देख रहा है, कोई स्मैकडाउन देख रहा है, कोई डब्ल्यू डब्ल्यू ई का शो देखता है तो वो एक्सपेक्ट करता है कि यहाँ पर रेसलिंग हो और उसके साथ साथ स्टोरी लाइन हो। लेकिन ऐसा नहीं कि भाई आप लोग क्रिंज वाले सेगमेंट ज्यादा रखो और जो रेसलिंग है वो यहाँ पर हो ही ना। तो इसलिए फैंस यहाँ पर चाह रहे हैं कि अब इस चीज़ को रोका जाए। इसके अलावा जो चीज़ है यहाँ पर जो फैंस को सबसे ज़्यादा इरिटेट करती है कि real life husband and wife है लाना और Rusev, और उसके बावजूद ऐसी चीज़ करवाई जा रही है। और गाइस उससे भी ज़्यादा मजे की बात यह कि सोशल मीडिया के ऊपर भी इस वाली स्टोरी लाइन को काफ़ी अच्छे तरीके से प्ले किया जा रहा है। फिर चाहे बात हो बॉबी लैशली की, फिर चाहे बात हो Rusev की, चाहे बात हो लाना की। सोशल मीडिया पर अगर आप लोग इनके जाएंगे आपको देखकर कहीं से भी ऐसा नहीं लगेगा कि रॉ के ऊपर जो भी चल रहा है वो स्टोरी लाइन का पार्ट है, बल्कि आपको देखकर ऐसे लगेगा कि इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर भी ये चीज़ बिल्कुल रियल में चल रही है। तो यहाँ पर इस चीज़ को फैंस काफ़ी ज़्यादा ऑलरेडी हेट करना शुरू कर चुके हैं, वो नहीं चाहते कि ये वाली स्टोरी लाइन आगे बढ़े। अब गाइस एक एंगल से देखा जाए तो फैंस इस चीज़ को पसंद तब कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हमें ऐसी चीज़ देखने को मिल रही है जो कि यूजुअली डब्ल्यू डब्ल्यू ई के टेलीविजन पर नहीं होती, लेकिन जिस हिसाब से डब्ल्यू डब्ल्यू ई से आगे लेकर जा रही है और जिस हिसाब से Rusev के फैंस हैं उनको ये चीज़ देखकर काफ़ी ज़्यादा बुरी लग रही है। और फैंस ये कह रहे हैं कि अभी तक की डब्ल्यू डब्ल्यू ई की सबसे बेकार बुकिंग है जो कि उन्होंने इतने लंबे टाइम से देखी है। मतलब ऐसी चीज़ डब्ल्यू डब्ल्यू ई के टेलीविजन पर हो रही है, ये बात पर बिलीव कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ई को ऐसा लग रहा है कि इस चीज़ से उन्हें काफ़ी अच्छी अटेंशन मिल रही है और जो कि मिल भी रही है। और मैंने आपसे अपनी सुबह वाली वीडियो में कहा भी था कि अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ई को किसी चीज़ से अटेंशन मिलेगी तो वो चीज़ टेलीविजन के ऊपर कंटिन्यू रहेगी और हो सकता है ये चीज़ आने वाले महीनों के लिए भी डब्ल्यू डब्ल्यू ई टेलीविजन पर ऐसे ही कंटिन्यू हो, क्योंकि ये चीज़ आने वाले महीनों तक के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू ई के टेलीविजन पर कंटिन्यू हो, क्योंकि अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ई को इस चीज़ से फायदा हो रहा है तो फिर वो यहाँ पर ये नहीं समझेगी कि यहाँ पर प्रो रेसलिंग है, यहाँ पर एंटरटेनमेंट है, यहाँ पर एजी प्रोडक्ट है, यहाँ पर अडल्ट चीज़ चल रही है। उनको सिर्फ टेलीविजन पर वो चीज़ दिखाने से मतलब है जिनसे उनको अटेंशन मिले। और ऐसी चीज़ डब्ल्यू डब्ल्यू ई पास्ट में काफ़ी ज़्यादा करती थी, अभी फैंस को उसकी आदत नहीं है, लेकिन ऐसा लगता है फिर से डब्ल्यू डब्ल्यू ई इस चीज़ पर वापस लौट चुकी है और अब हमें इस चीज़ की आदत डाल लेनी चाहिए। लेकिन एंड में जाकर होना क्या हम सभी लोगों को पता है, लेकिन फिर भी फैंस ने ऑलरेडी इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा हेट करना शुरू कर दिया। और अगर फैंस किसी चीज़ को क्रिटिसाइज करते हैं तो फिर डेफिनेटली डब्ल्यू डब्ल्यू ई इस चीज़ को ज़्यादा टाइम तक कैरी नहीं कर सकती। तो फिर देखते हैं कब तक ये चीज़ चलती है। वैसे आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि इसके बारे में आप लोगों के क्या थॉट्स हैं। एटलीस्ट अगर मैं आपको अपना ओपिनियन बताऊं तो ये एंटरटेनिंग तो है, लेकिन प्रो रेसलिंग के हिसाब से यहाँ पर कुछ भी नहीं है। आप लोग मुझे अपना ओपिनियन जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक किए बिना कहीं मत जाना, और आप लोग कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन, ताकि आपको हमारे चैनल पर इसी तरह से प्रो रेसलिंग से जुड़ी सारी बातें जानने को मिलती रहें। So see you guys in my next video.